मेरे प्यारे देशवासियों, जम्मु कश्मीर में, मुजिकल नाइट्स हो, हाई एल्टिटूर में, बाइक रेलीज हो, चन्रिगड के लोकल क्लब हो, और पंजाब में धेर सारे स्पॉर्ट्स ग्रुप्स हो, ये सुनकर लगता है, एंटर्टेन्मेंट की बात हो रही है, एडवेंचर की बात हो रही है, लेकिन बात कुछ और है, ये आयोजन एक कॉमन कॉज से भी जुड़ा हुआ है, और ये कॉमन कॉज है, ड्रक्स के खिलाब जागरुकता अभ्यान, जम्मु कश्मीर के युवाओं को ड्रक्स से बचाने के लिए, कई इनॉवेटिव प्रयात देखने को मिले है, यहां मुजिकल नाइट, बाइक रेली जैसे कारिकम हो रहे हैं, चेंडिगर में इस मैसेज को स्प्रेड करने के लिए, लोकल क्लब्स को इससे जोड़ा गया है, वे इन्हें बादा क्लब्स कहते हैं, बादा या नहीं, विक्टरी अगेंस्ट ड्रक्स एब्यूज, पंजाब में कई स्पोर्ट्स ग्रूप्स भी बनाए गये हैं, जो फिटनेस पर ध्यान देने और नशा मुक्ति के लिए एवरनेस केंपेंच चला रहे हैं, नशे के खिलाप अभ्यान में युवाओं की बढ़ती भागीदारी बहुत उत्सा बढ़ाने वारी हैं, ये प्रयास भारत में नशे के खिलाप अभ्यान को बहुत ताकत देते ह हमें देश की भावी पीडियों को बचाना है, तो उन्हें ड्रक्स से दूर रखना ही होगा इसी सोच के साथ 15 अगस्त 2020 को नशा मुक्त भारत अभ्यान की सुर्वाद गई थी इस अभ्यान से 11 करोड से जादा लोगों को जोड़ा गया है दो हफ्ते पहले ही भारत ने ड्रक्स के खिराब बहुत बड़ी कारवाई की है ड्रक्स की करीब डेड़ लाक किलो की खेप को जब्त करने के बार उसे नश्ट कर दिया गया है भारत ने 10 लाक किलो ड्रक्स को नश्ट करने का अनोखा रिकॉर्ड भी बनाया है इन ड्रक्स की कीमत बारा हजार करोड रुपे से भी जादा थी मैं उन सभी की सरहना करना चाहूंगा जो नशा मुक्ति के इसे नेक अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं नशे की लत्थ नशिर परिवार बलकि पूरे समाज के लिए बड़ी परिशानी बन जाती है ऐसे में ये खत्रा हमेशा के लिए खत्म हो इसके लिए जरूरी है कि हम सब एक जुट होकर इस दिशा में आगे बड़े